अस्सलामुअलैकुम, welcome to Junu's kitchen lifestyle. आज मैं आप लोगों को kaddu का एक यूनिक स्नैक्स रेसिपी बना के दिखाने वाली हूँ। ये रमज़ान का इफ्तार में बहुत ही अच्छा लगेगा, आप लोग अगर बना के ट्राई करेंगे तो। एक bottle gourd लिया है, मतलब एक kaddu को स्किन पिल कर लेंगे और पतला सा स्किन पिल करने के लिए मैंने पीलर यूज़ किया है। स्किन से भी मैं चटनी बनाती हूँ, इसलिए साइड में रख दिया। हाफ इंच थिकनेस वाला डाइसेस बना रहे हैं, मतलब ऐसा कट करना है कि वो आपको जो मेजरमेंट है ना वो हाफ इंच थिकनेस, इससे भी पतला बना सकते हो बट इससे पतला होने से उतना टेस्टी नहीं होता है। तो मैं हाफ इंच थिकनेस वाला डाइसेस में ही ये करती हूँ। तो बॉटल कैप लिया है। बॉटल कैप मतलब आपका जो kaddu का साइज़ होगा ना उसके मिडिल पार्ट निकालने के लिए जितना साइज़ है उतना साइज़ का एक कैप ले लेना है। तो मैं ऐसा दो कैप लिया है, जो छोटा छोटा पीसेस है उससे उसको इससे भी छोटा वाला कैप से कट किया है। मिडिल वाला जो सॉफ्ट पार्ट होता है ना, जो सीड्स रहता है, उसको निकाल के आपको फेंक देना है, बस उतना ही पर्पस है। और सारे पीसेस को एक बाउल में ले लेंगे। अब बाउल में लेने के बाद उसमें मसाला मिक्स करेंगे। तो आप लोगों को दिखा रही हूँ कितना इजी है, मतलब जस्ट प्रेस करने से मिडिल पार्ट निकाल के चला जाता है। तो अब इसमें मसाला ऐड करेंगे 1 teaspoon salt, half teaspoon turmeric powder, half teaspoon red chilli powder और थोड़ा सा Lemon Juice, मतलब 1 टेबल स्पून के हिसाब से होगा। मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और मैरिनेट करेंगे 10 मिनट्स के लिए। 10 टू 15 मिनट्स मैरिनेट करने से अच्छा होता है, मतलब इसमें मसाला अच्छी तरह से पकड़ता है। तो 3 टू 4 टेबलस्पून मैंने बेसन लिया है, Gram Flour जो इंग्लिश में बोलते हैं ना। बेसन में half teaspoon salt, half teaspoon red chilli powder, half teaspoon ज़ीरा पाउडर और हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर मिक्स करके थोड़ा सा पानी स्मूथ सा एक बैटर रेडी करना है। मतलब जो आ, ये जो दिखाई दे रहा है ना आ, kaddu का पीसेस, उसको डीप करना है। तो एक स्मूथ सा बैटर मैंने रेडी कर लिया है। अब Bread Crumbs बना लेंगे। फ्रेशली जो ब्रेड ब्रेड से Bread Crumbs बनता है ना वो ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो मैं ब्रेड कुछ स्लाइसेस ले लिया है और इसको ऐसा ये करके तोड़ के और ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ। ग्राइंडर जार में डाल के इसको ग्राइंड कर लिया है। ये देखिए स्मूथ सा ये हो गया Bread Crumbs. मैंने थोड़ा सा फूड कलर ऐड किया, रेड फूड कलर जो है। एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे Bread Crumbs को। कढ़ाई हीट करके बहुत ज़्यादा ऑयल देना है ताकि डीप फ्राई करेंगे हम लोग ये जो kaddu का पीसेस है। सबसे पहले बेटर में अच्छी तरह से डीप कर लेना है और उसके बाद उसको कोटिंग कर लेंगे Bread Crumbs में। Bread Crumbs कोटिंग का जो आप जितना ज़्यादा करेंगे, मतलब जितना अच्छी तरह से प्रेस करके करके करेंगे उतना ही ज़्यादा क्रिस्पी होगा आपका जो स्नैक्स रेसिपी, मतलब स्नैक्स जो बना रहे हो। तो अब क्या है, उसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है, but medium to slow flame में करना है ताकि ज़्यादा क्रिस्पी होगा। और एक पीस डिप करके दिखा रही हूँ आप लोगों को, देख लीजिए। सबसे पहले बेटर में डिप करना है और उसके बाद Bread Crumbs को कोटिंग कर लेना है। प्रेस करके करके मैं लगा रही हूँ ताकि अच्छी तरह से लग जाए और क्रिस्प ज़्यादा हो जाए। तो ऐसा ही सारे जो kaddu का पीसेस है उसको बना के रेडी कर लेंगे। ये देखिए हो गया रेडी। तो I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा मेरा आज का ये यूनिक kaddu का स्नैक्स रेसिपी। आप लोग बना के ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा लगेगा। Thanks for watching my video.